Hello friends, today we will study very very important topic stative verbs. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज ये। इसमें हमेशा हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और एरर में अक्सर देखिए हमारा जो एरर होते हैं, एरर वाले सेंटेंस अक्सर इन्हीं वर्ब से वे जुड़े हुए होते हैं। तो देखिए स्टेटिव्स वर्ब उन्हें कहते हैं जिनका वर्ब का प्रयोग हम कंटिन्यूअस टेंस में नहीं करते हैं, जिनका प्रयोग हम कंटिन्यूअस टेंस में, प्रोग्रेसिव सेंटेंस में नहीं करते हैं। इनका प्रयोग हमेशा हम इनडेफिनिट टेंस में ही करते हैं। तो देखिए उन वर्ब का हमें पता होना चाहिए। देखिए एक तरह से ये हमारी सेंसिटिव हमारे सेंटेंस होते हैं, जो हमारी ज्ञानेंद्रियां होती हैं, यदि उनसे संबंधित सेंटेंस है हमारा तो उनका सेंटेंस का यूज हम कंटिन्यूअस में नहीं करते, प्रेजेंट में ही करते हैं, चाहे वो हमारा कंटिन्यूअस में क्यों ना लिखा गया हो। जैसे सी है, दिखाई देना है, फील महसूस होना है, जैसे ठंड का महसूस होना, गर्मी का महसूस होना, स्मेल महक आना है, खुशबू आना है, टेस्ट है स्वाद लगना है, अंडरस्टैंड समझना है, हियर सुनाई देना है, रिमेंबर याद करना है, लुक दिखाई देना है, हेट घृणा करना है, लाइक पसंद करना है, थिंक सोचना है, बिलीव विश्वास करना है, लव प्यार करना है, फॉरगेट भूल जाना है, डिसलाइक पसंद न करना है, नो माने जानना है, विश माने चाहना है, वांट या इच्छा करना है, वांट है। तो देखिए ये जो सभी जो मैंने वर्ब बताई है, जितनी सारी जो वर्ब बताई है, ये हमारी कहीं ना कहीं ज्ञान इंद्रिय से जुड़ी हुई होती है। जो हमारी पांच ज्ञान इंद्रियां हैं, जब हम उनका यूज करते हैं तो हमेशा सेंटेंस को प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही बनाते हैं, उसे कंटिन्यूअस में नहीं बनाते। ध्यान करने वाली बहुत बहुत एरर, अक्सर एरर होता है इन सेंटेंसों में हम। जैसे सेब मीठा लग रहा है, राइट, सेब मीठा लग रहा है, तो सेंटेंस तो देखिए हमने क्या कंटिन्यूअस में लिख दिया, लेकिन जो है मीठा लग रहा है, तो देखिए इसका टेस्ट का प्रयोग करते हैं, तो टेस्ट का प्रयोग हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही करते हैं, कंटिन्यूअस में नहीं करते हैं। तो the apple taste taste sweet, मीठा लग रहा है, राइट, कंटिन्यूअस में यूज इसका नहीं करेंगे। दूसरा देखिए, देव को ठंड लग रही है, तो देव फील्स कॉल्ड, देव को ठंड लग रही है। मुझे गुलाब की महक आ रही है, तो I smell the rose. देखिए सेंटेंस हमारे ये सारे जो है कॉन्टिन्यूअस में लिखी गई है, रहा रही आ रहे हैं, लेकिन जो है इनमें जो वर्ब है सेंसिटिव है हमारी सभी। देखिए टेस्ट है हमारी, फील है हमारी, स्मेल है हमारी, कहीं ना कहीं देखिए टेस्ट हम कहाँ से लेते हैं, जीभ से लेते हैं, ये भी हमारी ज्ञान इंद्रिया है। फील महसूस जो हम करते हैं ठंड को कहाँ से, स्किन से करते हैं, तो ये भी हमारी ज्ञान इंद्रिया है। स्मेल, स्मेल हम कहाँ से सूंघते हैं, नाक से सूंघते हैं, ठीक है ना, ये भी हमारी ज्ञान इंद्रिया है। आँख, नाक, कान, मुंह, सभी ये हमारी जो ज्ञान इंद्रिया है, जब इनका प्रयोग करते हैं तो सेंटेंस जो है हमारा क्या होता है, वो उसे हम जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट में करते हैं यूज, तो इन्हें हम सेंसिटिव वर्ब कहते हैं। देखिए कोई बड़ी बात नहीं है। अब देखिए कुछ सेंटेंस देखिए जिनका आप जो है घर पर जो है प्रैक्टिस करनी है। देखिए, गाजर मीठी लगती है, यह संतरा खट्टा लग रहा है, मुझे सड़क पर कोई दिखाई दे रहा है, यह साड़ी मुलायम लग रही है, इन कपड़ों में तुम सुंदर लग रही हो, क्या तुम्हें कुछ सुनाई दे रहा है, तुम्हारी समझ में क्या आ रहा है, आपके हाथ, आपके हाथ बहुत ठंडे लग रहे हैं, राइट, मैं कुछ भू-, मुझे कुछ भूख लग रही है। तो बहुत सारे सेंटेंस है ये हमारे, इनकी घर पर बैठ के प्रैक्टिस करिए। Thank you very much. If you like this channel SHIKSHA BHARAT SPS, तो प्लीज इसके सब्सक्राइब करें।